मद्यप्रदेश, 36 गड़, राजस्थान, तिलंगाना के चुनाव जीतने के लिए कॉंग्रेस में स्ट्वेटजी मिटिंग का दौर तेज है इसी से निकली है सेंट्रल इलेक्शन कमीटी यानि CEC उमिद्बार टिकट का फैसला करने का काम कॉंग्रेस अद्यक्ष मलकार जुन खरगे ने इसी कमीटी को सौपा है सोनिया गांधी राहूल गांधी से लेकर हाई कमाल लेबल की कई नेता तो इस कमीटी में है ही कुछ नाम चौकाने वाले भी है उमकार सिंग मरकाम ऐसा ही एक नाम है दिगविजय सिंग कमलनाथ के रहते मद्यप्रदेश के नौजवान आदिवासी नेता को CEC में जगह मिली है मरकाम का CEC में आने का मतलब उनका कद राष्ट्रिये नेता वाला बन गया है मरकाम डिंगोरी विदानसवास से अपना चुनाव तीसरी बार जीत कर विदायक बने है 2018 में कमलनाथ के सरकार बने तो जन जाती कल्लयान के मंत्री बने थे पिछले साल हाई कमान ने मरकाम को मद्यप्रदेश में आदिवासी कॉंग्रेस का देक्ष बनाया था उंकार सिंग का ख़द तब और बढ़ गया था जब मद्यप्रदेश के केमपेन कमीटी में भी शामिल किया गया था आदिवासी संट्रीज पॉलिसी के तहद ही जाबुआ के बड़े आदिवासी ने था कांती लाल भुरिया को केमपेन कमीटी का चेर्मेन बनाया गया था राहुल गांधी का बड़ा फोकस आदिवासियों पर है कांती लाल भुरिया के बाद उंकार मरकाम का प्रमोशन उनकी इसी स्ट्रेटिजी का हिस्सा है कॉंग्रेस की केंद्रिये चुनाव समीती में जगह पाना मामूली बात नहीं है हरजुन सिंके बाद मद्यप्रदेश में सिर्फ उंकार मरकाम है जिनको सी इसी में जगह मिली है सी इसी स्क्रीनिंग कमेटी के सिफारिसों पर ठीक्टो का फैसला करीगी मद्यप्रदेश में आदिवासियों का वोट बैंक करीब 25% माना जाता है 237 में से 47 सीटे तो रेजर्फ है ही 32 सीटे ऐसी है जहाँ आदिवासी वोटरों के संख्या 25 हज्यार के पार मानी जाती है मतलब करीब 80 सीटों पर आदिवासों की पसंद नापसंद से विधायक शुने जाते हैं 52 में 6 जिले, फुली ट्राइबल और 15 जिले, पार्सली ट्राइबल माने जाते हैं 2018 में कॉंग्रेस के जीत में बड़ा योगदान आदिवासी बेल्ड से आया था 47 रिजर्ब सीटों में से 36 सीटें कॉंग्रेस ने जीते थी इसे के बतौलत कॉंग्रेस सरकार बना पाई थी 2013 में बीजेपी के हिस्से में 31 सीटें आई थी राहूल गांदी कह रहे हैं और बार बार कह रहे हैं कि कॉंग्रेस मद्यप्रदेश 36 गर्ड तेलंगाना के चुनाओं में बीजेपी को हरा देगे इन राज्यों में भी वही हुआ जो करनाटक में हुआ थी राहूल गांदी मद्यप्रदेश में 140 सीटें जितने का दावा कर चुके हैं